Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे इस वीडियो में कुछ ऐसे प्लांट्स शेयर करने वाला हूँ जिनकी जो लीव्स हैं छोटी ही होती हैं और ज़्यादा बड़े पॉट्स की उनकी ज़रूरत भी नहीं होती है। छोटे पॉट्स में आराम से चलते रहते हैं और बेसिकली ये dwarf plants होते हैं। इनकी बड़ी लीव्स वाली वैरायटी भी आती है, तो मैं आपसे यही प्लांट्स आज शेयर करने वाला हूँ। तो नंबर वन पे जो है ये है pink syngonium और syngonium की dwarf variety है ये। और लीव्स का जो डिज़ाइन है, पैटर्न है, सेम वैसा ही है जैसा जो है बड़ी पत्ती वाला syngonium होता है, pink syngonium. ये मैंने नर्सरी से ख़रीदा था, छोटा सा प्लांट था, तो अब ये काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहा है। और देखिए न्यू न्यू लीव्स भी इसमें काफ़ी आ रही हैं। और अब मैं इसे सोच रहा हूँ कि इसे मल्टीप्लाई करूँ, एक इसकी रूट को अलग करके किसी और प्लांट में, पॉट में मैं इसे ग्रो करूँ छोटे से। तो अब मैं इसे मल्टीप्लाई करूँगा और काफ़ी अच्छे से ग्रो होते हैं ये dwarf वाले प्लांट्स और देखने में भी खूबसूरत लगते हैं। ये भी syngonium की वैरायटी है, ये भी dwarf ही है, लेकिन ये ग्रीन में है। और इसके लीव्स जो हैं pink syngonium जो मैंने पीछे आपको दिखाया छोटी पत्ती वाला, उससे थोड़े बड़े होते हैं। ये मैंने ऑलमोस्ट खो दिया था, लेकिन हल्की सी इसकी रूट रह गई थी तो मैंने इसे लगा दिया। विंटर्स में ख़त्म हो चुका था। तो अब देखिए इसमें न्यू न्यू ग्रोथ भी हो रही है नीचे से और प्लांट भी काफ़ी अच्छे से फ्लरिश कर रहा है हमारा। ये जो नॉर्मल वाला देसी वाला syngonium होता है ना, बड़ी पत्ती वाला, वैसा ही इसका डिज़ाइन है, पैटर्न है लीव्स का। लेकिन ये जो है बेल की तरह नहीं फैलता, ये बुशी फॉर्म में होता है और छोटे रहते हैं इसके लीव्स। और जो नेक्स्ट है हमारे पास ये है table palm या dwarf एरिका पाम। और इसकी हाइट बहुत ही कम जाती है, बस ये बुशी होता रहता है और छोटे पॉट्स में अच्छे से ग्रो होते हैं। ये देखिए नीचे से कितनी इसमें ब्रांचेस निकल रही हैं, लेकिन ये हाइट में बिल्कुल भी नहीं बढ़ता है। हाइट इसकी छोटी रहती है और बुशी फॉर्म में होता रहता है। लीव्स का साइज़ भी आप देख सकते हो कितना छोटा है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये इंडोर प्लांट है, ये शेड लविंग प्लांट है। और इसी प्लांट को मैंने मदर प्लांट से अलग करके ये दूसरा प्लांट बनाया था। ये देखिए स्प्रिंग सीज़न में मैंने इसकी जो है प्रोपोगेशन की थी, मल्टीप्लिकेशन किया था डिवाइड करके रूट्स को, तो अब अच्छे से चल पड़ा। ये देखिए ये बड़े बड़े देख रहे हैं, ये बड़े वाले एरिका पाम है जो हाइट में काफ़ी ज़्यादा चले जाते हैं, लेकिन ये इसी की dwarf variety है table palm. तो छोटे पॉट्स में आसानी से ये चलते रहते हैं। और नेक्स्ट है हमारे पास broken heart.
ये मॉन्स्टेरा भी इसे कहते हैं। और इस, इसमें ना बड़ी पत्ती वाला भी आता है, उस वो तो बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी पत्तियाँ होती हैं। और वैसे तो इसे नॉर्मली आप हैंगिंग बास्केट में या नॉर्मल पॉट में लगा सकते हो, लेकिन अगर आप इसे मोस स्टिक पे लगाते हो तो इसके लीव्स का साइज़ थोड़ा बढ़ जाता है। जैसे हम नॉर्मल मनी प्लांट होता है छोटी पत्ती वाला, वैसा हो जाता है साइज़ इसके लीव्स का, लेकिन फिर भी इतना बड़ा नहीं होता है। जो इसकी जो बड़ी वाली वैरायटी होती है मॉन्स्टेरा की, वो तो काफ़ी बड़ी होती है उसकी लीव्स का साइज़, लेकिन ये डॉफ ही रहती है, इसकी लीव्स छोटी रहती हैं। मुझे स्वैप में मिला था, तो पहले इसमें दो ही लीव्स थे, अब देखिए इसमें दो लीव्स न्यू आए हैं और ऊपर से भी एक लीफ निकल रहा है, ये देखिए। और हैंगिंग बास्केट में जब आप लगाते हैं ना तो इसकी ब्रांचेस नीचे को लटकती हैं, तो काफ़ी खूबसूरत लगता है। और ये डॉफ broken heart है या डॉफ मॉन्स्टेरा। और ये हमारे पास table kamini, जो मधु कामिनी होती है ना, उसकी डॉफ वाली वैरायटी है। और ये एक मैंने सेरामिक बुद्धा प्लांटर में लगाया हुआ है। एक्चुअली इसमें ना तीन वैरायटीज़ आती हैं, एक तो बड़ी वाली, एक डॉफ वाली होती है मीडियम साइज़ वाली, और ये बिल्कुल ही छोटी लीव्स होती हैं इसके, बहुत ही छोटे, इसे table kamini कहते हैं। वैसे तो ये सेमी शेड में धूप इसे चाहिए, अच्छा ग्रो करता है, लेकिन मैंने इसे कंप्लीट शेड में रखता है, रखा हुआ है। मॉर्निंग की इसकी, इसको जो है हल्की हल्की किरणें मिलती हैं सूरज की, तो इसकी शेप थोड़ी ऐसी लैगी सी हो रही है। अगर आप इसे सेमी शेड में फुल सनलाइट में रखते हैं ना तो बहुत ही एक बॉल से इसकी बन जाती है। एक्चुअली ये मेरे सेरामिक पॉट में लगाया हुआ है ना, तो यहाँ मेरी सारे सेरामिक पॉट्स की कलेक्शन है, तो इसी कारण जो है मैंने इसे शेड में ही रखा हुआ है। लेकिन फिर भी आ, कुछ इतना ख़ास नहीं है इस पर शेड का इफेक्ट, लीव्स इसके शाइनी है और अच्छे से ग्रो कर रही है। और नेक्स्ट है हमारे पास dwarf aloe vera, dwarf aloe या इसका जो नाम है वो tiger tooth aloe है। नॉर्मली आप एलोवेरा देखते हो कितने बड़े बड़े उसके लीव्स होते हैं, और जितना उसका एक लीफ होता है उसका वो उसके बराबर तो इसका एक पूरा प्लांट है। ये मुझे एक दो प्लांट्स दिए थे किसी ने, और अब ये देखिए इतना ज़्यादा मेरे गार्डन में फैल चुका है। एक दो जगह मैंने और भी इसे लगाया हुआ है। और जितने भी dwarf plants हैं ना, छोटे पॉट्स में ही अच्छे ग्रो करते हैं। आप इन्हें छोटे छोटे कप्स में, कॉफ़ी मग्स में, छोटे छोटे पॉट्स में, तीन तीन चार चार इंच के पॉट में भी लगा देते हो ना, दो दो इंच के, तो वहाँ पे भी अच्छे से ये ग्रो करते हैं। कोई इनको ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता इसकी ग्रोथ पे। बहुत लंबे टाइम के बाद इन्हें बड़े पॉट की ज़रूरत देनी पड़ती है, जब ज़्यादा ही ओवर ग्रोन हो जाएँ ये प्लांट्स। और जो नेक्स्ट है हमारे पास इसके साथ ही ये है बर्ड नेस्ट सेंसिवेरिया। ये वेरीगेटेड वाला है, इसमें प्लेन वाला भी आता है, ग्रीन वाला, वो मेरा टेरेस पे रखा हुआ है। ये मुझे एक मदर प्लांट मिला था लास्ट ईयर, दो साल हो गए हैं, लास्ट ईयर नहीं था, और तब इसमें एक प्लांट निकला था बेबी प्लांट, और अब इसमें तीन बेबी प्लांट्स निकले हैं।
और इसके साथ ही जो हैं dwarf snake plants मुझे ये भी मिले हैं वेरीगेटेड, ये थोड़े कुछ डिफरेंट वैरायटीज़ हैं। ये मुझे इसी साल स्वैप में मिले हैं। ये जो होते हैं ना, ये छोटे ही रहते हैं, बस फैलते रहते हैं। ये देखिए, ये मेरे पास बड़ी वाली वैरायटी है वेरीगेटेड में, नॉन वेरीगेटेड भी है, वो मेरा नीचे ग्राउंड फ्लोर में लगा हुआ है। और ये वेरीगेटेड वाली है, ये बड़ी पत्तों वाली वैरायटी है। और जो ये वाले हैं ये छोटे ही रहते हैं। तो यही थी मेरी आज की वीडियो छोटे प्लांट्स के ऊपर, जिनकी ग्रोथ ज़्यादा नहीं होती है, बस वो फैलते हैं और उनकी लीव्स भी छोटी-छोटी रहती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।